वर्ष 2014 से देश में मेट्रो रेल सिवाओं का विस्तार तीवर गती से हो रहा है। प्रधान मंत्री की ईज अव लिविंग संकल्पना के तहट शहरी जीवन की गुणवत्ता सुधारने और सार्वजनिक परिवहन व्यवस्ता को बेहतर करने और प्रदूशन मुक्त यात्रा के साधन के तौर पर मेट्रो की परियोजनाओं को गती दी गई। वर्ष 2014 के पहले जहां देश के सिर्फ बाग शहरों में मेट्रो की सुविधा थी तो वहीं आज 18 शहरों में मेट्रो का विस्तार हो चुका है। उत्तर प्रदेश के चार महत्वपूर्ण शहरों लगनव, घाजियबाद, नौईडा और ग्रेटर नौईडा में 83 किलोमीटर मेट्रो के संचालन के आरंब के बाद कानपुर और आगरा शहरों के साथ मेरट को राजधानी दिल्ली से जोडने वाली RRTS पर योजना के तहत 131 किलोमीटर लंबे नए कॉरिडोर्स का निर्मान कार्य तीवर गती से जारी है कोविड की दो लहरों की गंभीर चिनोथी के बीच भी काम की गती को उत्तर प्रदेश मेट्रो की टीम ने बनाई रखा प्रायोरिटी कोरिडोर के सभी नौ स्टेशन इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसल दुआरा प्लाटिनम रेटिंग से प्रमाने थे गुरुदेव चौराहे परस्थित कानपुर मेट्रो डीपो अत्याधुनिक और विश्वस्तरिय है कानपुर मेट्रो परियोजना के अल्ट्रा मॉडरन तक्नीक से युक्त तीन कोच वाली मेट्रो ट्रीन मेक इन इंडिया और आत्म निर्भर भारत अभियान के तहत गुजरात के सावली में निर्मे थे कानपुर वासियों के लिए आज एतिहासिक ख्षण है कानपुर में मेट्रो रेल शुरू होने से शहरी परिवहन न सिर्फ सुगम और सुरक्षत होगा बल्कि शहर के प्रदूशन के स्तर में भी कम ही आएगी कानपुर वासियों की जीवन शैली में बदलाव होगा रोजगार के अवसर बढ़ेंगे व्यावसाई गति विधियों में तेजी आएगी महिलाओं, बच्चों और दिव्यांग जन को यातायात का सुरक्षत साधन प्राप्त होगा 2024 तक दोनों कोरिडोर्स के निर्मान के बाद लगभग 9.4 दाख कानपूर वासियों के मेट्रो के सफर का आनंद लेने का अनुमान है सबसे ज्यादा परियोजनाओं के साथ उत्तर प्रदेश मेट्रो की मामले में सबसे अग्रणी राज्यों में शामिल होकर मेट्रो प्रदेश बनने की ओर अग्रसर है